holi special तीन तरह की गुजिया बनाने का सारा सीक्रेट आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हमने तीन कटोरी मैदा ली है। मैदा को मिलाने के लिए हमने लिया है एक कटोरी शुद्ध देसी घी। तो अगर आप डालडा घी का इस्तेमाल करते हैं तो डालडा घी का इस्तेमाल ना करके आप देसी घी का इस्तेमाल करें, आपकी गुजिया बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मैदा और घी को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और हमने थोड़ा सा घी भी बचा लिया है, इसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो मैदा है वो भी तैयार हो चुकी है। चलिए अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अपनी मैदा को तैयार कर लेते हैं गुजिया बनाने के लिए। तो इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डालते रहिए और इसके बाद आपको इसको रेडी कर लेना है कुछ इस तरीके से। याद रखें मैदा को ना तो आपको ज़्यादा गाढ़ा गूंदना है और ना ही ज़्यादा पतला, इस तरीके से गूंदें। इसके बाद हमने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है क्योंकि अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हमने जो घी पहले से बचा रखा था उसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और कुछ ही देर में गर्म हो जाएगा। जैसे कि गर्म हो जाता है इसके बाद हमें कुछ ड्राई फ्रूट लेने होंगे, जैसे कि हमने लिए हैं दस बारह बादाम, इसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। इसके बाद हमने लिए हैं थोड़े से काजू और थोड़ी सी हमने ली है कद्दू की गिरी, क्योंकि ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अब हम इसके साथ ही इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं जब तक कि इसका कलर हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। चलिए हम इसको फटाफट से भून के आपको दिखा देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से भुन चुकी है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा भी ऐड कर देते हैं जो कि कद्दूकस किया हुआ है। इसको भी हम इसको हमने बाद में इसलिए डाला है ताकि ये ना जले, क्योंकि अगर हम इसके साथ में इसको मिक्स कर देते तो ये जल जाता। जैसे कि आप देख देख सकते हैं हमारी जो स्टफिंग है वो तैयार हो चुकी है। इसके साथ ही हमने लिया है एक कटोरी मावा यानी कि खोया। इसको हमने पहले से ही भून रखा है, ये बिल्कुल ताज़ी है। हल्का हल्का सा इसको भून लेना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। अब हम इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही हमने लिया है एक कटोरी से थोड़ी कम पिसी हुई चीनी, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। चीनी हमने थोड़ी सी बचा ली है जिससे कि इसमें ज़्यादा मीठापन ना आ जाए। इसके बाद हम इसको हाथ से अच्छी तरीके से मिला लेंगे और जैसे जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग कितनी बढ़िया तैयार हो चुकी है। फ्लेवर के लिए हमने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी ऐड कर दिया है, सिर्फ फ्लेवर के लिए। आप चाहें तो आप इसे ना भी डालें जब भी चल जाएगा। चलिए अब हम इसको एक बार और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। को हमने थोड़ी देर के लिए ढक के रख दिया था, जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है। अब चलिए हम आपको गुजिया बनाने का तरीका बताते हैं। पहला तरीका उन लोगों के लिए है जिनके पास सांचा होता है, मतलब उनके पास फर्मा होता है। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से इसको बेल लेना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी। ये हमारे पास एक फर्मा है जो बाज़ार में तीस चालीस रुपये का लगभग मिलता होगा। आप इस तरीके से इसको रखिए और इसमें आप स्टफिंग भर लीजिए। भरने के बाद आपको इसके फर्मे को बंद कर देना है। हमने इसमें थोड़ी सी भरी है और जैसे कि आप फर्मे को दबाएंगे यहाँ पर जो आपकी गुजिया है वो बनकर रेडी हो जाएगी। आप एक्स्ट्रा वाले मैदा को हटा लीजिए और यहाँ पर आप देखिए आपकी जो गुजिया है वो बनकर तैयार है। अब दूसरा तरीका हम उन लोगों के लिए बताएंगे जिनके पास ये फर्मा नहीं है, क्योंकि इस समय मार्केट में नहीं मिल पा रहे होंगे। तो चलिए दूसरा तरीका यह है, सबसे पहले आप लोई इस तरीके से बनाइए, गोल पेड़ा। गोल पेड़ा बनाने के बाद आपको इसी तरीके से इसको बेल लेना है। बेलने के बाद जैसे कि अच्छी तरीके से बेल जाए, इसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। मैं आपको तीन चार तरीके बताऊँगा। इस तरीके से आप इसको मोड़ लीजिए डबल लेयर में और एक चाकू आपको लेना है और चाकू से आप इस तरह से बीच में से इसमें कट लगा लीजिए। कट लगाने के बाद एक हिस्सा आपको लेना है और इसकी साइडों को आप इस तरह से बंद कर दीजिए।
और यहाँ पर आपके पास जो स्टफिंग आपने तैयार की है उसको आप इसमें भर दीजिए, लेकिन याद रखें आप इसमें ज़्यादा ना भरें, ज़्यादा भरेंगे तो ये बंद नहीं होगा। अब इस तरीके से आप इसको हाथ से दबा लीजिए। अब इसके बाद मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, बहुत ही आसान सिंपल सा। इस तरीके से आप गुजिया बहुत ही आराम से बना पाएंगे। तो आपके पास जो चाउमीन या फिर मैगी खाने वाला कांटे वाला चम्मच होता है उससे आप इस तरह से हल्के हल्के इसको दबा दीजिए और ये बंद हो जाएगा और इसका एक नया लुक भी आ जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा एक मैंने आपको तरीका बताया है जो कि शायद आपको आज से पहले नहीं पता होगा, और हमारी एक नए तरीके की गुजिया भी बनकर इससे रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारी दो तरीके की बनकर तैयार हो चुकी है। चलिए मैं आपको अब तीसरे तरीके की गुजिया बनाना सिखाता हूँ। अब सबसे पहले हमने दो इस तरह के पेड़े बनाए हैं, इसको भी हम सबसे पहले बेल लेंगे। दोनों को हमें एक ही आकार में लेना है पेड़ों को, और इस तरीके से आप इसे गोल आकार में बेल लीजिए। बेलने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो हमने दोनों रेडी कर लिए हैं। इसके बाद यहाँ पर हमने थोड़ी सी स्टफिंग ली है और हम इसमें बीच में हल्का सा भर देंगे, आधा चम्मच आप लेंगे तो काम हो जाएगा। इसके बाद हमारी जो दूसरी जो जो दूसरा पेड़ा हमने तैयार किया था उसको हम इस तरह से ऊपर रख देंगे। ऊपर रखने के बाद अब आपको इसको चारों तरफ से इस तरह से सेट करना है। सेट करने के बाद अब आपको इसके कंगूरे टाइप के बनाने हैं, तो वो आप हाथ से बहुत ही आसान तरीके से इस तरह से बना सकते हैं। तो इस तरह से आसानी से आप इसको बना लीजिए। आप तरीका देख लीजिए, अगर आपको समझ में ना आए तो आप एक बार वीडियो को दोबारा देख लीजिए। और इसके बाद यहाँ पर आपकी चंद्रकला के आकार में गुजिया बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये मैंने आपको तीन तरीके बना दिए बता दिए हैं गुजिया बनाने के, जो कि आपको शायद आज से पहले नहीं पता होगा। अगर आपको ये तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो जैसे कि आप देखेंगे चंद्रकला के आकार का भी हमारा गुजिया बनकर तैयार हो चुका है। इसके बाद मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ। आप इस तरह का पेड़ा लीजिए। पेड़ा लेने के बाद आपको इस तरह से दोबारा से इसको बेलना है। बेलने के बाद इसमें आपको स्टफिंग भरनी है थोड़ी सी, ज़्यादा आप इसमें ना भरें क्योंकि अगर आप ज़्यादा भरेंगे तो ये बंद होने में दिक्कत होती है। तो हमने इसमें थोड़ी सी इस तरह से आपको स्टफिंग भरनी है और इसके बाद आप इस तरह से इसको मोड़ लीजिए। इसको चारों तरफ से बंद करिए और इस तरह से आप इसके कंगूरे बना सकते हैं। देखिए इस तरह से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि हम आपके लिए काफ़ी मेहनत करते हैं और आप वीडियो को लाइक शेयर नहीं करते हैं। तो यहाँ पर अब हम देखिए इसको किस तरीके से लुक देंगे। इस तरह से आप इसको मोड़िए और आपकी चार तरह की गुजिए बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। चलिए मैं आपको एक बार इसको रेडी करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारी चार तरीके की गुजिए बनकर तैयार हो चुकी हैं। चलिए अब गुजिया फ्राई करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास घी या फिर तेल जो भी है आप कढ़ाई में उसे गर्म करिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। अगर आप हाई फ्लेम पर इसको गर्म करेंगे तो आपकी सारी गुजिया जल जाएंगी। एक एक करके आप इसमें डाल दीजिए और थोड़ी ही देर में ये ब्राउन हो जाएंगी। हमने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई किया है तो ये जली भी नहीं है और इसका कलर भी बिल्कुल ठीक आया है। तो इसी तरीके से आप भी बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको फ्राई करें, थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन गुजिया काफ़ी अच्छी हो जाती हैं। तो हमारी गुजिया बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आप चाहें तो आप इस तरह से भी इसको खा सकते हैं, लेकिन हम इसको चाशनी वाला बनाएंगे। तो चाशनी वाला कैसे बनाते हैं चलिए वो भी तरीका मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप चाहें तो इस तरीके से भी आप खा सकते हैं, काफ़ी क्रिस्पी होती है ये। चलिए मैं आपको चाशनी वाला इसको बना के दिखाता हूँ। चाशनी तैयार करने के लिए हमने एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हमने लिया है एक कप। अब हमने एक कप पानी उबलने के लिए रखा है तो हम इसमें एक कप ही चीनी ऐड करेंगे। दोनों की मात्रा बिल्कुल बराबर रखनी है। अब इसमें हमें एक उबाल आने देना है।
जैसे कि इसमें उबाल आ जाए, इसके बाद हम इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल रहे हैं, जिससे कि इसमें फ्लेवर आ जाए। इसके बाद इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी डालेंगे, जिससे कि इसका कलर चेंज हो जाए। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा फूड कलर डाला है, लेकिन शायद ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। आप इसमें थोड़ा कम डालें तो यहाँ पर इसका कलर काफ़ी डार्क हो गया है। अब इसको हम अच्छी तरीके से बनने देंगे और इसको आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, इस तरीके से बस चिपचिपापन हो जाना चाहिए। और इसके बाद आप इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए और ठंडा होने के बाद आप एक एक करके आपके पास जितनी भी gujiya हैं आप सब इसमें ऐड कर दीजिए। तो इस तरीके से आप चम्मच से इसके ऊपर चाशनी डालिए और आपकी जो ये gujiya है वो चाशनी वाली भी बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आप चाहें तो आप इसे बिना चाशनी वाला भी बना के खा सकते हैं, वो भी काफ़ी टेस्टी लगती है, लेकिन चाशनी वाली काफ़ी लोग पसंद करते हैं, इसीलिए मैंने वीडियो में आपको दिखाया। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी जो ये बहुत ही टेस्टी gujiya है बनकर तैयार हो चुकी है। तो इस तरीके से आप होली, दिवाली या फिर किसी भी फेस्टिवल पर इसको बना सकते हैं। और मैंने आपको चार तरी और मैंने आपको चार तरीके की गुजिए इस वीडियो में बना के दिखाई हैं। तो अगर आपको हमारा काम पसंद आए तो आप इसको लाइक शेयर जरूर करें। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये काफ़ी सॉफ्ट बनी है और बिल्कुल बाजार जैसी ही बनी है। तो इसी तरीके से आप भी घर पर होली या फिर किसी भी फेस्टिवल पर gujiya तैयार कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही और होली 2023 की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Recipe in Hindi 5M को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.